कि नमस्कार दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुब कामना है बहुत-बहुत मुबारख हो आज का दिन बहुत शुब होने वाला है आज हम एक अपने स्षेशन लगाके रिखाने चाहरा है कि जिसमें अपने शरीडम को कैसे फिट-फायं लग सकते हैं आज की गवेडिकी तरीके कर सकते हैं तो हम कुछ दो तिन आसनों की बात करेंगे जो हमारी हमिलिटी को बूस्ट अप करेंगे तो सबसे फ्रेंट लाइन में हमारे जो आसन आता है वो है बस्तरिक आसन बस्तरिक आसन तो बस्तरिक आसन करेंगे हम अगर पॉसिबल हो तो आप ऐसे पत्मासन में बैठ सक नहीं तो सिंपल चौकडी मार कर भी आप बैठ सकते हैं इसी नहीं है एक ही बराबर है कोई ऐसी बात नहीं अगर आपको पड़िक लगे तो ऐसे बैठी है नहीं तो चौकडी मार के बैठी है और ऐसे हाथों को हम यह उंगली जो है कि आप इस तरह से कर लेंगे इनका आपस म शांस चाथी फिला लेनी है और फिर जोर से चोड़ना है किस तरह मैं करके दिखा रहा हूँ आपको आप दिखेगा पुझल है आपको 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 आपकोड़ना है है और के नहीं है पुलिखेग से तरह में अजना है यो नहीं है कि अब गहरी सांस लें दिरे दिरे छोड़ें कि दो बार हमने लंबी गहरी सांस लेनी है और दिरे छोड़नी है उससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन नॉर्मल हो जाता है और यह जो भस्तरी का आसन है इससे हमारी सपतस इमिल्टी बूस्ट आप होती है कैंसर सेल्स भी खतम करने में सक्षम है साथी में इससे हमारे शरी में गर्मी आती है अगर सर्दी में भी गर्मी का अहसास कराए यह आसन वाक्री में बहुत सब्सक्राइब आप इसको जरूर कीजिए अपने जिनके जाहिस सबनाए इसके साथी दूसरे आसन की बात करते हैं दुसरा वो है हमारा अलों किया करना आपने यह दायाां हात लेना है right hand अपने right hand all right hand की यह घूटे से right nostril अपने नग को दाइशिए दाई दाइट से लिए यहजय को नाय और बंद करके बाएन नथुने इस सांस लेना है यहां से सांस खीचना है उसके बाद क्या करना है हम सांस खीच के जिस तरफ से हमने खीचा था उसको ऐसे बंद कर लेना है और दूसरी साइट से यहां से छोड़ना है फिर इसको यहीं बंद करके रखना है फिर जहां से छोड़ा वहीं से खीचना है और फिर उसको बंद कर ल स्टार्ट किया था खींचना सांस को राइट को बंद किया था शुरुआत की थी हमने राइट को बंद करके लेट से खींचा था लेट से ही छोड़ के फिर आपने इस आसन को रिलीज करना है यस चलिए शुरू करते हैं मिलके लेट से छोड़ दिया फिर लेट से खींचा पिर राइट से कीचा बंद किया और लेट से छोड़ा रिलाक्स अब लंबी गहरी सांस लीजिए दो बार चेहरे पर एक मुस्कान हलकी सी मुस्कान अपने मन में विचार पैदा करते रहें कि मैं फिजियली और मेंटली यानि के शरीरिक और मांसिक दोनों तरीके से मैं और ज़्यादा स्वस्त हो रहा हूँ एक अच्छा विचार एक सु विचार लेकर आसन कीजिए दो बार हमने सांस लंबी घेरी सांस भरी रोकी और फिर दीरे दीरे सांस छोड़ी दो बार उसके बाद आप तीसरे आसन की बात करेंगे एक बहुत ही जवर्दस आसन देट इस कपालवाती कपालवाती एक ऐसा असन है जो 200 विमारियों में आपके शरीर को लड़ने में सक्षम हैं इस डूसों भीमारियां इस बहुत सारी प्रज़ाम्स हैं पेट की प्रोलम्स हैं किडिवी कि सांस का यसिरे अशील की और पथ्री लिदा हमारे जो शरीर के बहुत सारी अंगों के ताकत को बढ़ाता है और ये इसको जिन्दगी का एक हिस्सा जरूर बना है लेकिन कपालवाती करने से पहले आपका जो आपको खाली पेट करना है या अदरवाइस दिन में करना चाह रहे हैं तो आपको तीन से चार घंटे खाली पे सांस को उसके बाद छोड़ना है अपने छोड़ने के ओपर सांस को एक्जेल करना है छोड़ना है छोड़ने पर ध्यान देना आपने केवल छोड़ना है सांस अपने आप शरीर खींच लेगा अंदर सांस को छोड़ना है प्रेशर से और सांस अपने आप शरीर खींचेगा आपको खीचने पर सांस भरने में, सांस लेने के लिए टेंशन लेने नहीं है, ध्यान नी देना, आपने सांस छोड़ने पर ध्यान देना, करके दिखाता हूँ आपको कपाल बाती, कपाल बाती देखिए जैसे मैंने सांस भर लिया, फिर वही बात, ये पचीस से तीस बार आप पचीस से तीस स्ट्रोक आप दीजिए, पचीस से तीस बार ऐसे जटके से सांस छोड़िए और सांस शरीर अपने आप भरेगा, और उसके बाद दो बार आप फिर वही लंबी गहरी सांस लें, रोकें और फिर धीरे सांस छोड़े रिलेक्स रिलेक्स आप और भी तन और मन से और ज़्यादा स्वस्त हो रहे हैं आपके शरीर के सभी रोग दूर हो रहे हैं हमारा शरीर और ज़्यादा स्वस्त हो रहा है हम, हमारा शरीर हमारा मान से वस्त और ज़्यादा स्वस्त हो रही है इस सुविचार के साथ अपने सभी आसनों को करना है और इसके बाद आप क्या कीजिए ओम का उच्चारण कीजिए और औम का हुद्चारण करने से हमारे श्रीख भान को बहुत आराम मिलता है और मानसिक तौर पिर alloके is को चालें करते हैं आपने कि देदेवे सांस चोना पांच बार कीजिए कि ओ कि ओ कि ओ कि कि आँखें बंद करके आपने अपने दुनों आखों के बीच में ध्यान देना है और कि ओम का अचारण करना है कि फिर लंबी गहरी सांस दो बार कि फिर अग्राइब दोस्तों हम लास्ट करेंगे ब्रामरी कि तैट ब्रामरी में हमने क्या करना है अपने यह जो अंगूठों से कानों में कानों को बंद करना है कानों को न्गोथें दौनों बंद कर लिया यह तीन उंगलिया जो हमारी है एक उंगली ऊपर कि जो aitall video यह हमारी क्वाथे पर और तीन उंगलियों से आँखों को बंद करना है लेकिन इस ध्यान दीलिगा हमने ज्यादा प्रेशर नहीं देना कानों में या आखों पर ज्यादा प्रेशर नहीं देना केवल उनको प्लग करना हलका सब बंद करना है यस हलके से टिकाना है उनको बंद करना है लेकिन आपने ओवर इसके उपर प्रेशर नहीं देना ज्यादा प्रेशर नहीं देना कानों को क कि सांस भरना है और सांस भरनाएं और कि दिर ओम जैसे हणी वीज मक्छयां बिन बनाती है या मचर भी जाना आथा उस तरीक आज हमारा सेशन हो रहा है और हम तन और मन्द से और ज्यादा स्वस्त हो रहे हैं। कैसे करते हैं पीट सीधी और सांस भर के फिर धीरे ओम कजाप करना और छोड़ते जाना है कि अग्याइब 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 relax कितना अच्छी फीलिंग हो रहे है कितना खोसुरत दोना अब लंबी घहरी सांस लंबी घहरी सांस लेजिए चार-पांच बार दो मिनट मिनिम्म लंबी घहरी सांस दो से पांच मिनट आप इस अभ्यास इस योगआ को कीजिए दंबी गहरी सांस आपने क्या करना है गिंती करनी है जैसे 5 सेकंड में 1, 2, 3, 4, 5 पांच बार गिंती करनी है जिस स्पीड में करने है उसी स्पीड में गिंती करनी है और उसी से धीरे धीरे सांस खींचना है भरना है और उसके बाद तीन तक गिंती करते हुए आपने रोकना है उसको एक, दो, तीन, रोक लिया उसी स्पीड में फिर गिंती करने हैं और जितने समय में हमने सांस भरा था उसे ज्यादा समय में हमने छोड़ना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सार, आर, नौ, दज, ग्यार जितना लंबे समय आप कर सकें अभ्यास करेंगे तो धीरे-धीरे आपको हो जाएगा मैं करके दिखाता हूँ सांस भरना है हाथ वही ऐसी तरीके से लंबी-गहरी सांस पहले अगर आपको कोई प्रॉलम महसूस होती है तो आप सांस को पहले खाली कर लीजिए पेट खाली कर लीजिए, सांस छोड़ दीजिए उसके बाद देरे-देरे सांस भरिए चलिए, करके दिखाता हूँ मैंने पहले सांस छोड़नी है और अब भरूँगा छोड़ गया मैंने क्या किया पांच तक की गिंती गरी सांस भरा तीन की गिंती गरी सांस को रोका और पंदरा की गिंती गरी और सांस को छोड़ा यही चीज को इसी अभयास को हमने रिपीट करना है यह बहुत जबर्दस तरीका है, इसको आप कभी भी कर सकते हैं, दिन में, रात में, सोने के टाइम में, लेट कर, बैठ कर, आफिस में बैठे हैं, कुर्सी में बैठे हैं, बस में बैठे हैं, ट्रेन में चल रहे हैं, कभी भी कीजिए इसको, इसका कोई नुकसान नहीं है, कहीं भी कर सकते हैं, 24-7 और इसको करने के अपने का नेक लाव हैं, बहुत लाव हैं, रिलाक्स, ये आपने इन आसनों को अपने जिन्दगी का रोजाना का हिस्सा बनाना है, सिर्फ अपने जिन्दगी को आप 15-20 मिनट कीजिए, और आप आएंगे कि आपके शरीर में, आपके मांसित, स्थीती में ब और आपके शवासंग करना है, हमने लेट जाना है, शवासंग में शव जैसिजए होता है, कि जो मर जाता है, और उसे कुछ नहीं पता हुता होता, आपने उस तरीके से आपने लेट जाना है, और लेट कर, बिल्को अपने आपको रिलैक्स करके हाथ ख़ेलियां ओपर को, और गर्दन बाई तरफ जुका कर और ध्यान हमारा ऐसे ब्रमान में चल जाना चाहिए कोई दर दर की बात नहीं और एक अच्छी फिलिंग के साथ में रिलाक्स करना है बिल्कुल बस अपने अपने आपको बिल्कुल ढीला छोड़ देना है कोई मसल में टेंशन नहीं चेहरे आप महसूस करके दिखिएगा आपको पता लग जाएगा धीरे धीरे प्रैक्टिस से महसूस होना शुरू हो जाएगा अभ्यास से धीरे धीरे चीजें क्लियर होती जाएगी चलिए और शवासन करते हैं और हमने सिंपल है बहुत ही सिंपल है जैसे हम नॉर्मल सोने के खोलिएगा धीरे धीरे प्रकृति के साथ फिर दोबारा कनेक्ट हो जाएगा बाहरी एंवारमेंट के साथ फिर कनेक्ट होना है हमने तो उसके लिए हमें क्या करना होगा जैसे हम उठ गए मालीजे चौकड़ी मारकर बैठ गए और चौकड़ी मारकर बैठने के बाद आपने क्या करना है धीरे धीरे महसूस करना है धीरे धीरे आंखों को खोलना है और आप अपने मन में विचार करना है कि मैं दोपारा दोपारा कनेक्ट हो रहा हूं तो ये इस विचार के साथ आपने करना है और भगवान का धन्यवाद करना है कि भगवान आपने मुझे इस काबिल कि मैं अपने शरीर को समय दे सका और आपका बहुत-बहुत धन्यवाद इसी के साथ हम अपने सेशन को वाइंड आप करते हैं और आप सभी आप सभी को एक प्राठान के साथ में कहता हूं कि आप और हम सभी लोग स्वस्त रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें अजय के साथ हैं, तक यू अपने के सभी लोग सेशन को वाइंड और करते हैं, अबस्टाव निए मोगाना आपका वाइंड प्राठाव एंड शरीर को व्यस्त रहें थाप्राठाव रहें प्राठावाशन के अश्यूदए लोगनावाच्छ धन्यूद्टावशन के डिवे